नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बात कर रहे हैं हिचकी आने पर आजमाए ये सरल बारह उपाय, जिनके कारण आपको मिल जाएगा हिचकी से आराम। हिचकी की समस्या किसी को भी हो सकती है और हिचकी आने पर इसे रोकना मुश्किल हो जाता है। अधिक देर तक हिचकी रहने से हम बेचैन हो जाते हैं। हिचकी आने पर हमें पेट दर्द की समस्या भी हो सकती है। हिचकी आने के पीछे कई सारे कारण होते हैं। बुजुर्गों की माने तो हिचकी हमें जब आती है जब हमें कोई याद कर रहा होता है, परंतु वैज्ञानिक कारण इसके अपने ही अलग हैं। आज हम आपसे बात करेंगे हिचकी को रोकने के लिए कुछ आसान उपायों के बारे में। हिचकी आने पर हमें चीनी खा लेनी चाहिए। चीनी खाने से हिचकी रुक जाती है। हिचकी की समस्या होने पर अपनी जीभ को बाहर निकालें और थोड़ी देर तक जीभ को बाहर ही रहने दें। दरअसल ऐसा करने से गले का वोकल कार्ड जो होता है उस पर असर पड़ता है और हिचकी आना तुरंत बंद हो जाती है। ध्यान भटकाने से भी हिचकी आना बंद हो जाती है। हिचकी आने पर अपना ध्यान कहीं और लगाएं। ध्यान भटकाने के लिए आप अपनी मुट्ठी को बंद कर सकते हैं, खोल सकते हैं। ऐसी प्रक्रिया बार-बार करने से आपका ध्यान भटक जाएगा और हिचकी की समस्या समाप्त हो जाएगी। गहरी सांस लेने से भी हिचकी आना बंद हो जाती है। गहरी सांस लेते समय हवा सीधे शरीर के अंदर प्रवेश करती है और हिचकी से आराम मिल जाता है। हिचकी के न रुकने पर अपनी नाक को बंद कर सकते हैं। नाक को बंद करते ही आपका ध्यान सांस की तरफ चला जाता है और इससे आपकी हिचकी आनी बंद हो जाती है। प्यारे दोस्तों, अधिक देर तक हिचकी आने पर पेट पर जोर पड़ता है, इसलिए हिचकी को तुरंत रोकना बहुत ही जरूरी हो जाता है। हिचकी की समस्या होने पर अपना मुंह पानी के अंदर भी आप डाल सकते हैं कुछ देर के लिए। ये उपाय करने से हिचकी आना बंद हो जाती है। काली मिर्च और मिश्री को कूट लें और मिश्रण तैयार कर लें। इस मिश्रण को आप हिचकी आने पर खा लें। ये मिश्रण खाने से हिचकी में आपको राहत प्राप्त होगी। शहद खाने से भी हिचकी आना बंद हो जाती है। हिचकी आने पर एक चम्मच शहद खा लें। इसे खाते ही हिचकी से निजात मिल जाती है। नींबू का रस पीने से भी हिचकी पर फर्क पड़ता है। हिचकी आने पर नींबू को निचोड़कर इसका रस निकाल लें और इस रस को पी लें। सिरके की मदद से भी हिचकी की समस्या को सही किया जा सकता है। हिचकी आने पर पानी के अंदर एक चम्मच सिरका मिला लें और इस पानी को पी लें। ये पानी पीने से हिचकी में राहत मिल जाएगी। ध्यान लगाने से भी हिचकी आना बंद हो जाती है। हिचकी आने पर ध्यान की मुद्रा में बैठ जाएं। पहले गहरी सांस लें, फिर धीरे-धीरे सांस को छोड़ें। ऐसा करने से हिचकी में राहत प्राप्त होती है। मिर्ची खाकर भी हिचकी को रोका जा सकता है। हिचकी शुरू होने पर एक हरी मिर्च को आप खा सकते हैं अगर आप खाने की क्षमता रखते हैं। मिर्च खाने से हिचकी तुरंत बंद हो जाती है।
अगर हमारे द्वारा बताए गए उपायों के बाद भी आपकी हिचकी आना बंद नहीं हो रही है तो आप अपने डॉक्टर को जरूर दिखाएं, क्योंकि अधिक हिचकी आने से आंतों पर जोर पड़ता है और पेट में दर्द की तकलीफ हो जाती है।
प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।